अपनी ही पार्टी को लगातार बगावत की जलक दिख्या रहे पूर्व मंत्री दीपक जोशी को बीजेपी से ही टिकित मिलेगा और वो अपनी पुरानी और पारंबरिक सीट हाट पिपलिया से ही चुनाव लड़ेंगे यनि पार्टी के पुराने नेता को तवज्जो देकर बीजेपी मनोद चौधरी का पत्ता काट सकती है सिंधिया समर्थक मनोद चौधरी उन चंद सिंधिया समर्थकों में से हैं जिनें कॉंग्रेस छोड़ कर बीजेपी जॉइन कर ली थी पर जिनवादों के साथ वो इतना बड़ा जोखिम लेकर दल बदल कराये थे उसका कोई फायदा होता नहीं दिख रहा इसका इशारा कैबिनेट विस्तार के नामों से मिल रहा है दरअसल ये ख़बरे हैं कि कैबिनेट विस्तार में सभी सिंध्या समर्थकों को जगह नहीं मिलेगी केवल 10 सिंध्या समर्थक ही कैबिनेट का हिससा बन सकेंगे सुतरों के मुताबिक उन 10 सिंध्या समर्थकों में मनौच चौधरी का नाम शामिल نہ है जो हाट पिपलिया सीट से चुनाव लड़े थे और शिवराज कैबिनेट में मंत्री रहे दीपक जोशी को हरा चुके है कैबिनेट में जगह न मिलने के बाद ऐसा हो सकता है कि चौधरी कॉंग्रिस में वापसी कर ले जुसके बाद दीपक जोशी का रास्ता खुद बखुद साफ हो जाए और बीजेपी से उन्हें ही टिकेट मिल जाए वसे भी कॉंग्रिस ऐसे निताओं की फिराक में है जो असंतुष्ट होकर पार्टी छोड़ कर तो गए लेकिन बीजेपी ने उनसे किये वादे पूरे नहीं किये उसमें एक नाम मनौद चौधरी का भी शामिल हो जाएगा तो कोई आश्चेर नहीं होगा जो कॉंग्रिस में वापसी कर सकते है हाला कि अभी ऐसे किसी तरह की संकेत नहीं मिले है नमनौद चौधरी की तरफ से न कॉंग्रिस की तरफ से कर सियासत तो नाम ही आशनकाओं के अफसर में तब्दील होने का है इसके ऐसा कुछ हो जाए तो हैरानी नहीं होगी